नई दिल्ली इलेक्टर और बॉर्ण मामले में सुप्रिम कोट ने स्टेट बैंक आफ इंडिया को फटका लगाती हुए नोटिस जारी किया है जी हाँ दरासल बैंक से पूछा गया है कि बॉर्ण नंबरों का खुलासा क्यों नहीं हुआ है बैंक ने अलफा नियुमेरिकर नंबर क्यों नहीं बताया अदालत ने SBI को बॉर्ण नंबर का खुलासा करने का अदेश दिया है अदालत का अदेश है कि सील कवर में रखा गया डाटा चुनाओ आयुक को दिया जाए क्योंकि उनको इसे अपलोड करना है अदालत ने कहा कि बॉर्ण खरीदने और मुनाने की तारिक बतानी चाहिए थी सुप्रीम कोट ने कहा कि इसी में अपलोड करने के लिए डाटा जरूरी है सुप्रीम कोट का कहना है कि बॉर्ण नंबरों से पता चल सकेंगा कि किस दान दाता ने किस पार्टी को कितना चंदा दिया है अब मामले में अगली सुनवाई सोमवार को यानि 18 मार्च को होंगी रोज मर्ना की ताजा खबरों के लिए हमारे साथ बने रही है मैं हूँ वल्फिय और आप देख रहें तदकाल नियूस लाइफ